अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम इंपॉर्टेंट फाइंडिंग डिस्कस करने जा रहे हैं वो एक और आर्टिकल से है जो लिखा है डेल्टन ने और ग्रिशम ने 2013 में, और आर्टिकल का नाम है love that book multi modal response to literature. अब इसके अंदर जो चीज़ हम डिस्कस करेंगे वो ये डिस्कस करेंगे कि आखिर हम मल्टी मॉडल रिस्पॉन्स पे इन्वेस्टमेंट क्यों करें, हम उसे क्यों सीखें और हम उसे क्यों इस्तेमाल करें, और क्यों ये बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है आज की टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के प्रोसेस के लिए, जिसमें टीचर्स को आना ज़रूरी है और स्टूडेंट के साथ इंगेज होना ज़रूरी है वाया टेक्नोलॉजी। आज का जो स्टूडेंट है वो टेक्नोलॉजी में ही ग्रो अप हो रहा है और हमारे बहुत से स्टूडेंट को, बल्कि ज़्यादातर स्टूडेंट को अपने गैजेट, अपने मोबाइल फ़ोन के थ्रू बहुत से आ, ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करने आती हैं जो हो सकता है एज अ टीचर आपको और मुझको ना आती हों। तो मोस्टली स्टूडेंट हमारे टेक्नोलॉजी के साथ वेल वर्स्ड हैं, आ, वो उसे डेली बेसिस पे इस्तेमाल कर रहे हैं, वो डिफरेंट गैजेट्स को इस्तेमाल कर रहे हैं, वो ऑनलाइन मल्टीपल रिसोर्सेज को इस्तेमाल कर रहे हैं और डेफिनेटली वो सोशलाइज हो रहे हैं, तो वो बहुत सी चीज़ों को एक दूसरे से सीख रहे हैं। सो गैजेट और टेक्नोलॉजी इस वक्त हमारी ज़िंदगी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर और हिस्सा है जो कि हमसे बिल्कुल भी अलग नहीं हो सकता। तो अगर स्टूडेंट की लिटरेसी स्किल डेवलप हो ना हो रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग, लिसनिंग के अंदर, लेकिन उनकी डिजिटल लिटरेसी स्किल ज़रूर डेवलप हुई होती हैं टू सम एक्सटेंट। क्यों डेवलप हो जाती हैं? अब वो बच्चे जिन्हें गेमिंग के ऑप्शंस मौजूद होती हैं घर में, वो गेमिंग कर रहे होते हैं, they know how to use these gadget, how to use this website, और जो कुछ वहाँ लिखा हुआ है उसको किस तरीके से इस्तेमाल करना है और कैसे यूज़ करना है, उससे कैसे खेलना है। आ, बच्चे जो हैं वो डिजिटल मूवीज़ बनाते हैं और डिजिटल मूवी बना के उसको अपलोड करते हैं। बच्चे कैमरे इस्तेमाल करना जानते हैं, कैमराज में से पिक्चर लेना जानते हैं, उसको एडिट करना जानते हैं, उसको रीमिक्स करना जानते हैं। और डेफिनेटली बहुत से हमारे पास सोशल मीडिया के ऐसे प्लेटफॉर्म्स मौजूद हैं जहां बच्चे अपनी फैमिली से, अपने फ्रेंड्स से कम्युनिकेट कर रहे हैं। अब तो कोई भी स्कूल ऐसा नहीं रह गया जहाँ पे आपके पास कोई ऐसे ग्रुप्स अवेलेबल ना हो ऑनलाइन या आपके मोबाइल के अंदर जिसके अंदर स्टूडेंट कम्युनिकेट ना कर रहे हों, मिल के पढ़ ना रहे हों और आ, मिल के चीज़ों को एक्सप्लोर ना कर रहे हों। तो they have digital literacy, that's the reason हमें मल्टी मॉडल रिस्पॉन्सेज पे इन्वेस्ट करना ही करना है। अब हमारे सामने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हमें स्टूडेंट से क्या रिक्वायर्ड है। इसको हम स्पेसिफिकली वर्ड बाय वर्ड थोड़ा सा पढ़ते हैं तो हमें समझ आ जाएगा। वो ये कहते हैं the learner in the twenty first century is one who can read, who can write and learn by critically and strategically utilizing text, media and technology.
तो जो भी उसके सामने प्रिंट के अंदर टेक्स्ट मौजूद है आ, या मीडिया के थ्रू टेक्स्ट मौजूद है या टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए वो उस टेक्स्ट को क्रिटिकली इस्तेमाल करना भी जाने। ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट हॉलमार्क है, माइलस्टोन है, गोल है, ऑब्जेक्टिव एजुकेशन का जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के लर्नर के लिए रखा गया है। ना सिर्फ वो रीडिंग कर सके, लिख सके, बल्कि जो कुछ लिखा हुआ है उसको प्रॉपरली तरीके से कम्युनिकेट कर सके, अंडरस्टैंड कर सके, यूटिलाइज कर सके मीडिया के थ्रू और टेक्नोलॉजी के थ्रू। अब हमारे पास इम्पॉर्टेंट चीज़ जो आती है वो ये आती है कि जब हम टीचर्स के लिए बात करते हैं तो हम ये कैसे भूल जाएं कि स्कूल्स में हमें टीचर्स को इंटरनेट की फैसिलिटीज़ भी देनी है, ब्रॉडबैंड की फैसिलिटीज़ भी देनी है, डिजिटल फैसिलिटीज़ भी देनी है, टीचर्स को ट्रेनिंग भी देनी है, रिसोर्सेज भी देनी है, वो गैजेट्स भी देने हैं और बताने इन गैजेट्स को किस तरीके से इस्तेमाल किया जाए आ, कि वो सक्सेसफुली तरीके से इन तमाम टेक्नोलॉजी को अपनी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के अंदर इंटीग्रेट कर सकें ताकि बच्चों की एकेडमिक अचीवमेंट और बेहतर हो सके। कनेक्शन जो है, मल्टी मॉडल एक्सप्रेशन जो है लिटरेचर के अंदर, जिसके अंदर बच्चे कहानियाँ पढ़ें और गैजेट्स में पढ़ें और गैजेट्स में हाइपर लिंक्स अवेलेबल हों, गैजेट के अंदर डिफरेंट किस्म के ऑप्शंस अवेलेबल हों जिसे बच्चे इस्तेमाल करते हुए अपने कमेंट्स ऐड ऑन कर सकें, अपनी आवाज़ ऐड ऑन कर सकें, अपने आइडियाज़, अपने इमेजेस, अपने एक्सप्रेशन ऐड ऑन कर सकें। ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और इम्पॉर्टेंट तरीका है जब हम लिटरेचर को और टेक्नोलॉजी को आपस में जोड़ते हैं। मल्टी मॉडल रिस्पॉन्सेज जो है उसके बुनियादी तौर पे दो फ़ायदे होते हैं। दो फ़ायदे ये होते हैं कि ना सिर्फ बच्चे गैजेट के ऊपर कहानी को पढ़ रहे होते हैं बल्कि कहानी के ऊपर अपने कमेंट भी कर रहे होते हैं, उनकी रीडिंग और राइटिंग दोनों साथ साथ डेवलप होना शुरू हो जाती है। आ, बुनियादी तौर पे अब जो हमारी एकेडमिक है, एकेडमिक के अंदर सिर्फ हमें रीडिंग और राइटिंग एक तरीके से एक्सप्रेशन रिक्वायर्ड नहीं है। जैसे कि अभी आपने ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के लर्नर से जो रिक्वायर्ड स्किल्स हैं उसमें देखा, उसके अंदर हमें मल्टीपल लेवल के एक्सप्रेशंस रिक्वायर्ड हैं कि बच्चे मुख्तलिफ वैरायटी और मुख्तलिफ मोड्स को इस्तेमाल करते हुए आप बता सकें कि उन्होंने कहानी को पढ़ के क्या समझा या वो उस नज़म को पढ़ के उनका एक्सप्रेशन क्या है, उनका आइडिया क्या है। सो, बहुत सी रिसर्च हमारे सामने अवेलेबल है और वो ये बता रही है कि जब बच्चों को हम लिटरेचर इंट्रोड्यूस कराते हैं टेक्नोलॉजी के साथ तो उसके बेतहाशा उन्हें फ़ायदे होते हैं, उनका इंटरेस्ट डेवलप होता है, उनकी एकेडमिक अचीवमेंट बेहतर होती है। और डेफिनेटली हम कैसे भूल जाएँ वो बच्चे जो रिलक्टेंट रीडर हैं, वो बच्चे जिनकी रीडिंग राइटिंग स्पोकन जो स्किल्स हैं किसी भी ज़बान की अभी वो उनकी उम्र के मुताबिक नहीं हुई, टेक्नोलॉजी और ये गैजेट्स और इन चीज़ों का इस्तेमाल उनके लिए एक बहुत अहम स्केफोल्ड है जिसके थ्रू वो अपने उम्र के मुताबिक इन स्किल्स को अपने अंदर डेवलप कर सकते हैं। पर इन तमाम चीज़ों के एंड में जो सबसे अहम बात आती है वो ये आती है कि टेक्नोलॉजी ख़ुद कुछ भी नहीं करती। जैसे एक किताब बच्चे के साथ खुद कुछ भी नहीं करती, आप उस किताब को पढ़ाते कैसे हैं?
टीचर टेक्नोलॉजी को इंटीग्रेट कैसे करता है और टीचर को कितना पता है टेक्नोलॉजी के बारे में जो वो इस्तेमाल करने जा रहा है, आ, कि ये गैजेट क्या है, इसके फ़ीचर्स क्या हैं, आ, इसको मैं किस तरीके से इस्तेमाल कर सकता हूँ और कहाँ कौन से फीचर बेस्ट तरीके से इस्तेमाल होंगे, आ, मेरे कौन से गोल अचीव हो जाएंगे। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, चाहे आप प्रिंट बुक इस्तेमाल कर रहे हो चाहे उसके साथ आप अपने गैजेट्स को इंटरवीव कर लें, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसे किस तरह इंटरेस्टिंग बनाते हैं।